तो हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है उदित नरायन विश्चुकर्मा और स्वागत है अपसो लोग का मेरी इस यूटूब चनल उदित फर्मसी पे तो फ्रेंड्स आज का ये जो वीडियो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऑनलाइन एक्जाम को लेकर गे यहाँ पे लगड इस तरह से जो कुछ ऑनलाइन एक्जाम होते हैं उसमें MCQ-type question पूछा आता है आपसे जबकि यहाँ पे फार्मसी में only MCQ-type question नहीं पूछा जाता है चाहे आप किसी भी state से किसी भी राजे से किसी भी बोड से किसी भी इनिवर्सेटी से कर रहे हैं अपना D-Pharma लेकिन यहाँ पे आपका EMCQ-type question आता होगा लाइक कि pharmacy या फिर nursing इस टाइप कि कोर्स की बात कर रहे हैं जैसे बेसी नर्सिंग हो गया फिर भी फर्मा हो गया डी फर्मा हो गया तो यहाँ पे pharmacy के खास तोर से आप लोग इस्ट्रेंट मेरे पास ज़्यादे तर जूड़े हुए है वो है class जो करते हैं तो मैं बता दूँ कि pharmacy में यही पे ना के बराबर संभावना है कि आपका online exam होगा इसके पूरे system को बदलना पड़ेगा अगर total EMCQ type पे जब online exam होगा तब ही यह कहीं न कहीं possible है मतलब बहुत कम chances है second option कि यदि online exam होगा तो का online में हम जैसे कि typing theory exam नहीं दे सकते हैं दे सकते हैं लेकि देखें उसमें भी एक problem आ जाएगा जबकि B फर्मा उले student computer का class करते हैं लेकिन उन्हें भी ऐसा कुछ नहीं कि आपका typing speed होना चाहिए लग कि आपका इतना minute में इतना word type कर सको यह हो ओ अलग बात होगा यहाँ पे D फर्मा में कि computer का कोई class भी नह होता है देखें ओनलाइन इग्याम में जहां तक आप एक्जाम दिये होंगे लाइक हम पहले बात की कोई भी competitive इग्याम है फिर इंट्रेंस इग्याम इस तरह क्या फिर त्रीपल सी इस टाइप एक्जाम होता है इसमें केवल MC को टाइप question रहता है आपका जो भी timing रहेगा लाइक की एक्जामपल के लिए कि कोई एक्जामपल एक्जामपल देते हैं कि आप लोग हम से जुड़े हुए हो तो मेरा एक special से software है जिसमें की programming coding टोटल सेट है कि हम क्या चाहते हैं अपने recording हम चाहते हैं कि आपके सामने का चीज देखना लाइक इसमान के चलो कि हम चाहत हम चाहते हैं कि सामने और फ्रंट दोनों का camera open होना चाहिए आपको तो यह पता चलेगा ने क्योंकि आप मेरे application पर हो यहां तक बहुत ज़्यादे मुझे टेक्निका लोग इने इतना knowledge है कि software coding के जरी किया जा सकता है Google है Google आपको Google जो भी होता है क्या बोलते है Google device जो कि पर वह सुनेगा लाइक कि अब उसके बाद जो आप इंडेक्शन दो कि जब ओके Google बोलोगे तब यह आपको capture करेगा लाइक यह coding सेट है कि ओके Google जब बोलो अदर जो भी बोलो कि उसको capture नहीं करेगा तो उसमें टोटल प्रोग्रामिंग सेट रहेगा कि आप जो भी बोलो तो इस तरह का एक पुड़ा सेटिंग रहा था उसमें आपके body language को आपका कैसे moment कर रहे हो आपका mouse कैसे जा रहा है आप कैसे टिक मार कर रहे हो क्या कोई robot तो नहीं आपके बैठा है लाइक कि आपका hubow बना दिया गया और को रोबोट को दे दिया गया है तो ऐसा तो कहीं नहीं है तो यह सब चेक करने के बात मतलब बहुत होता है बहुत जादे मैं ऐसा नहीं कि मैं software engineer हो मुझे सब आता है नहीं जो ही knowledge है लाइक कि इस तरह से होता है आपका तो वो प्रस्नल एक official उसका website रहेगी coding रहेगी program रहा उसका उसके website पे आप जाके वो चीजी कर सकते हो लेकिन यहां तक यह फार्मेसी में ऐसा नहीं कि अद्गम possible ही नहीं है possible है किया जा सकता है लेकिन total system को बदलना पड़ेगा इसके साथ भी ऐसा नहीं कि आपके घर पे बैटके exam दो कि lockdown ने भी तो आप घर पे हो वहां भी आपके पास examiner होते हैं बहुत से student को बहुत अभी technical लाइक कि हम ebook जो बना के sale कर रहे थे अपना की ebook आप डाउनलोड कर सकते हैं अगर मतलब shortly study करना चाहते हैं तो उसे भी डाउनलोड करने आती है यहां पर maximum strength है लाइक payment नहीं करने आती है तो यह ऐसे बहुत से student भरे पड़े हैं यहां पर फार्मेसी में हम बात करें जिन् online आपका exam होगा तो अब साथ आप online exam बर में कापी कुछ समझ दिक होंगे जान चुगे होंगे कि आपका exam online होने का ऐसा कुछ समझाना नहीं पिरहल आपके बोड या फिर आपके college या फिर आपके university क्या कुछ notice आया है आपको लाइक कि आपका online exam होगा कि नहीं होगा हां एक बात और हम भूल जा रहे थे बहुत से लोग कमेंट कर रहे थे कि सेसनल exam मेरा online हो रहा है देखे बाई सेसनल exam आपके college तक्सीमी थे कर आप मेरी वीडियो को देखते होंगे तो आपको definitely पहले बात पता होगा हम कई बारे चीज बोल चुगे हैं कि यदि आप सेसनल exam नहीं भी देते हो फिर भी बहुत जाज दिकत नहीं यदि आपका college चाहे तो क्योंकि total आपके और college के बीच मेराता है तो वहाँ पे सेसनल exam हो सकता है आपका जो state board है वहाँ से allow हो गया हो कि आप अपने student का सेसनल exam जैसे की like online ले लो जो भी है तो वहाँ पे आप नकल भी कर सकते ह ऐसा कोई भी college नहीं है मैं like यहाँ पे अगर college करोड़ो रुपे खर्चा करेगा लाकर रुपे खर्चा करेगा आपके क्यों एक exam को ले करके एक website तो उतना मतलब normally जो college है लेकि हम किसी बहुत बड़े संस्था की बात नहीं कह रहे हैं लेकि normally जो यहाँ पे colleges होते है private college की य एक या दो लाइक एक मालिक है एक डिरेक्टर का एक या दो college है वो एक exam के लिए अपना करोड़ो रुपे खर्चा नहीं करेगा कि यहाँ पे बहुत ज्यादे कोस्ट्ली उसका जाएगा अगर वो टोटल बर्वाना चाहिए लाइक कि एक coding पूरा set कर वाइपर कि हमको क्या देखना है हमको क्या user का लेना है लाइक कि आप इस्टेंट हो कि आपका सामने का camera चालू होना चाहिए आपको पताना चले पीछे का camera चालू होना चाहिए आपका voice capture होना चाहिए आपके body language को capture करना है एक सेक्टर टाइप में बहुत से तमाम चीज़े होते हैं तो यह सब कर करें कि क्या exam होगा कि ने होगा जो notice होगा बहुत सार भेंज रहे हैं आप लोग उसके बारे में तो फिर उमीद है कि यह वीडियो आपको पसंद देगर आप समझ चुके online exam होगा या फिर ने होगा होता है तो कैसे होता है अगर अच्छा लगा वीडियो तो वीडियो को ए बाइव